बिहार के गया जुले के पिल्ग्रिम रेल्वी स्टेक्शन पर खड़ी ट्रेन के स्लिपर बोगी में आग लगए आग लगने के बाद मौके पर अफरत अफरी मच गई सुचना के बाद फायर ब्रिगेट की कई गाड़िया मौके पर पहुँचकर आग बुचाने में जुटी है हाला कि तब तक वोई स्लिपर बोगी जलकर राख हो चुकी थी इस घटना की सुचना पाकर मौके पर आरपी एफ जी आरपी और रेलवे के कई अधिकारी भी पहुचे हैं इस साथ से में कोई हताहत नहीं हुआ आग लगनी का कारण फिलहाल सपश्च नहीं हो सका है मौके पर पहुचे राहत दल के द्वारा अन भोगियों को काट कर अलग किया गया वहीं प्रत्यक्ष दर्शियों ने बताया कि घटना के समय कोई भी व्यक्ती ट्रेन के अंदर मौजूद नहीं था तस्वीरों में आप साफत और पर देख सकते हैं कि किस परकार से पूरी बोगी में आग लग गई है और पूरी बोगी से धुआ धुदू कर निकल रहा है हलाकि राहत की बात ये थी कि उस दौरान कोई भी व्यक्ती उस ट्रेन में मौजूद नहीं था नहीं तो किसी बड़े हाथसे से इंकार नहीं किया जा सकता एक बोगी में पूरी तरीके से आग लग चुकी है फायर प्रिगेट की टीम को बहुत मशक्कत करनी पड़ी लेकिन तब तक लगभग बोगी पूरी तरीके से जल चुकी थी ग्या जंक्षन पर खड़ी थी ये ट्रेन जिसकी बोगी में अचानक आग लगी हाला कि अब बोगी को काट कर अलग कर लिया गया है बाकी सबी बोगीयों को अलग कर लिया गया है और जो जली हुई बोगी है वो अभी भी मौजूद है वहीं पर सुबर मैं इस प्रेट कॉम के किनारे जो सड़क है उस पर मॉर्णिंग वार्ट कर रहा था तो उस बर मियान मुझे लगा कि चेश की बोगी से कुछ जुआ उट रहा है तो मैंने जो है इसकी सूचना सटकाल रेलवे के आरपी एफ इंस्वेक्टर अस्टेशन मास्टर और कि आन्ये वडियी अधिकारीों को दिया और साथी शात्य सर्थ के सायतर के सालणग भज स्रयाग लगी ती तो इसको अलग किया गया और आगपर काभू पाया पठक समा सेवक हैं, उनके द्वारा हमें सुचना मिली कि रेलबे पिलिग्रीम प्लेट फारम के उपर आइसोलेशन में पोच में आग लगी है तुरित करवाई करते हुए हमने स्वैंग भी और तीन गाड़ियों के साथ घटना स्थालों पहुंचे इसा कि आप लोग देख रहा हैं कि अनेक द्रोगियां जूटी हुई थी लेकिन आग सिर्फ देख भोगी तक कि हम लोग सिमट कर रख दे दिये उसको तीनों तरफ से आग को कंट्रोल किये आग को पूर लोग से तिजा दिये गे